देखे, room heaters कई तरह के होते हैं, कुछ heaters तो होते हैं, जो कि oil based होते हैं, इसके अंदर जो गरम oil है, वो circulate करता है, metal plates को गरम करता है, और उसके बाद radiation से हमारा जो room है वो गरम होता है, दूसरे तरह के जो heaters होते हैं, वो होते हैं, बार heaters या electric panel heaters, जिसमें की सामने electric के, उसक की room को heat करता है, तीसरे fan based heaters होते हैं, इनके अंदर भी filaments लगे होते हैं, लेकिन fan गरम हवा बाहर भेजता है, और चौतह तरह जैसे कि हम लोग सब जानते हैं, वो ACs हैं, जो की गरम ACs, जो की काफी safe होते हैं, जो की नाकेबर वातवरन को अनुकूल बनाते हैं, लेकिन वो air की quality, oxygen की quality को भी regulate करते हैं, बिल्कूल डॉक साब आप रही है हमारे साथ इस वक्ते हैं, देखें, आप दो तीन चीजों का धिहान रखी है, अगर पहली चीज तो ये समझ लीजिए कि जब सर्दी बहुत जादा है, तब आप इसका इस्तमाल कर सकते हैं, दूसरा, इसका इ कार्ड है, तार है, वो कहीं रस्ते में ना आए, जो कार्ड है, वो बच्चे से दूर रहे, और बच्चे इस से छेड़ खानी बिल्कुल ना करें, कम से कम इस्तमाल कीजिए, और वो भी तक जब बहुत जादा सर्दी हो, और इसका मुँ दिवार की तरफ करके आप इस्तमा अगर घर में किसी को बिमारी है, बहुत जादा खासी है, अलर्जीज है, दवे की बिमारी है, तब तो इस्तीमर का महत्व है, लेकिन अगर नॉर्मल इंसान है, उसको इस्तीमर से कोई फायदा होने वाला नहीं है, और जहां तक कमरे को गरम करने की भी बात है, तो बहुत जादा उससे इतना असर नहीं पड़ेगा तो मेरे हिसाब से स्टीमर एक नॉर्मल वरीज को एडवाइसेबल नहीं है जोडों के दर्द के लिए भी हीटिंग डिवाइसेज का इस्तमाल होता है जो कि कुछ हद तक ठीक भी है क्योंकि ये जोडों के दर्द के अंदर थोड़ा रिलीव देता है इंफलेमेशन को थोड़ा कम करता है लेकिन हीटिंग डिवाइस को इस्तमाल करने से कुछ साइड इफेक्ट्स भी हमारी शरीर के उपर होते हैं जैसे कि आपने बता है पहली चीज तो ये है कुछ लोगों को माइगरेन या हेडेक्स प्रेसिपिटेट हो सकते हैं इन हीटिंग डिवाइसे से तो इनको इस्तमाल करते हैं वकट दूसरा कई पेशेंट्स में नोस ब्लीडिंग भी हो सकती है नाक में से खून का भी आना हो सकता है और जैसा की मैंने बताया कि सिकिन के उपर तो अच्छा के उपर इसके दुश प्रभाव होते हैं खासकर जब हम हीटर्ट चलाके पुरी रात सोते हैं उसमें खुजली होती है और जो सिकिन की जो उप्री सता है वो काफी dry हो जाती है और उसके अंदर खुजली होती है और allergic patients को खाध ध्यान रखना चाहिए क्योंकि ये air को बिल्कुल dry कर देता है और उसकी वज़ा से कई बार सांस में दिक्कत और घुटन भी होती है दिखिए जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि दो तरह की heaters है और heating भी बहुत ज़्यादा aggressive नहीं करते है तो ये हमेशा better रहते हैं लेकिन ultimately आपको ये message देना चाहूंगा आप चाहे कोई साभी heater इस्तमाल करें ये अब प्रकृतिक है तो अगर आपको इस्तमाल करना पड़ता है बहुत जादा ठंड है और जरूरत आप समझते हैं तो काफी कम समय के लिए इस्तमाल करें अक्सर हम लोग जो रात को चला के सो जाते हैं सुबह तक वो चलता रहता है उससे दो दुश पर भाव होते हैं जो तो ये side effects करता है वो तो करता ही है लेकिन morning में जब हम ऐसे वातावरन से एकदम बाहर जाते हैं तो गरम सर्थ होने से भी कई problems हो सकती है देखे ऐसा है कि अगर आप गरम AC चला रहे हैं उसका temperature set कर देते हैं उसके अंदर auto cut off system है फिर इसके side effects नहीं है अगर आपने उसको AC को जो set कर दिया है कि 24 degree के temperature के उपर set कर दिया और उसमें auto cut off है तो उसमें कोई ऐसे side effects नहीं है लेकिन जो blowers हैं heaters हैं अगर हम इनको बहुत जादा चलाते हैं तो जैसा कि प्रोग्राम के शुरुआत में दिखाया गया तो उसमें देर का कोई बहुत जादा वो नहीं है आप अपने कमरे के temperature को set कर सकते हैं 23-22 के आसपास के जो temperature को आप set करके आप सो सकते हैं जिससे की कमरे का वातावरन बहुत जादा गरम भी नहीं होगा और क्योंकि उसमें auto cut off होगा तो वो इससे जादा ना गरम करेगा ना इससे ठंडा रहने देगा तो उसको आप अराम से चला कि उसको देखें पिंकी जी जो आप बता रहे हैं कि जैसे आप जहां गए थे आम तोर पे जहां पर fire furnaces हम लोग यूज़ करते हैं और वहाँ पर ventilation बिलकुल नहीं होता वहाँ पे कमरे में carbon monoxide काफी बढ़ जाती है और carbon monoxide के बढ़ने के आपने चीज सफर कर चुकी हैं आपने बड़े अच्छे से बताया है लेकिन आपको एक चीज बता दू इसके हमारे शरीर के उपर लंबे टाइम कोई दुश परभाव नहीं होते carbon monoxide poisoning अगर आपको एक बार हो गई है आप उस चीज से स्वस्थ हो गई है और स्वस्थ हुए हुए आपको पांसा दिन हो गई है उसके बाद में इसके शरीर के उपर जो आजकल आपको थोड़ी anxiety है या heart rate बढ़ जाता है वो मेरे ख्याल से एक normal anxiety की problem लग रही है मगर साल पहले जो carbon monoxide poisoning होई थी उसकी वज़ा से यह समस्या नहीं शुक्राइब